Jammu Kashmir के सुंदरबनी सेक्टर में सेना और आतंकवादियों के बीच सोमवार को मुठभेड़ हो गई। आतंकवादियों ने आर्मी के काफिले में शामिल एम्बुलेंस पर गोलीबारी कर दी थी। सेना और एनएसजी के कमांडो ने इसके बाद कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू किया। इस दौरान एक आतंकी को मार गिराया गया। आर्मी और आतंकियों के बीच मुठभेड़ में जवानों का साथ दे रहे डॉग Phantom को आतंकवादियों की गोली लग गई। घायल अवस्था में उसका इलाज किया गया, लेकिन बचाया नहीं जा सका। इस तरह सेना के बहादुर साथी Phantom शहीद हो गया। बता दें कि पिछले कुछ दिनों में आतंकवादियों के हमले तेज हो गए हैं। सर्दी आने से पहले भारत में घुसने की कोशिश में जुटे आतंकी जम्मू के साथ ही घाटी के इलाकों में भी लॉन्च पैड पर घुसपैठ की इंतजार में बैठे हैं। सुंदरबनी सेक्टर में सेना के ऑपरेशन में आर्मी डॉग फैंटम भी शामिल था। एनकाउंटर के दौरान Phantom को आतंकियों की गोली लग गई थी। Phantom गंभीर रूप से घायल हो गया था और उसे बचाया नहीं जा सका। चारों तरफ से घिरे आतंकियों को ढेर करने के लिए जब भारतीय सेना आगे बढ़ रही थी तो आतंकियों की फायरिंग में Phantom को गोली लग गई थी। सेना के व्हाइट नाइट कोर ने Phantom की बहादुरी को सल्यूट किया और श्रद्धांजलि दी। जानकारी के अनुसार आरवीसी मेरठ से कनेक्टेड Phantom का डेट ऑफ बर्थ 25 मई और 2020 था और उसे 12 अगस्त 2022 को आर्मी में पोस्ट किया गया था। इस तरह उसकी उम्र 4 से कुछ ज्यादा ही थी। Phantom का ब्रीड belgium malinois था। उसे असॉल्ट डॉग का दर्जा हासिल था। बता दें कि आर्मी अपने अभियान में ट्रेन डॉग की भी मदद लेती है। इसके लिए बाकायदा डॉग को प्रशिक्षण दिया जाता है। उधर सेना के जम्मू स्थित व्हाइट नाइट कोर ने अभियान के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि एक आतंकवादी का शव और हथियार बरामद कर लिया गया है। अधिकारियों ने बताया कि लगभग 3 आतंकवादियों ने सुबह करीब 6:30 बजे सेना के काफिले पर गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद ये कार्रवाई की गई। उन्होंने बताया कि आतंकवादियों की गोलीबारी में सेना की एक एम्बुलेंस को सबसे अधिक नुकसान पहुंचा। अधिकारियों के मुताबिक गोलीबारी के बाद आतंकवादी जवाबी कार्रवाई के डर से पास के जंगलों में भाग गए। उन्होंने बताया कि बाद में आतंकवादियों के एक बेसमेंट में छिपे होने की जानकारी मिली। अधिकारियों के अनुसार सेना के विशेष बलों और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के जवानों को मौके पर भेजा गया, जिसके बाद दोपहर करीब 2:45 पर धमाके की आवाज सुनाई दी और गोलीबारी भी शुरू हो गई। उन्होंने बताया कि एक निगरानी हेलीकॉप्टर को भी आसमान में मंडराते हुए देखा गया था।